महिला दिवस एक ऐसा दिन है जिसके जरिए महिलाएं पूरी दुनिया को अपनी ताकत और योग्यता से परिचित कराती हैं। महिला दिवस के मौके पर सर्वपल्ली राधाकृष्णन यूनिवर्सिटी SRK में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में सीनियर IPS और मध्य प्रदेश की additional general of police Pragya Richa Srivastava ने महिलाओं के प्रति समाज की सोच और बदलावों के बारे में बताया। कार्यक्रम में डॉक्टर सुप्रिया माहेश्वरी ने महिलाओं को सामाजिक मर्यादाओं, परंपराओं और रीति रिवाजों के महत्व के साथ अपनी उपयोगिता और सामर्थ्य को सामने रखने पर विचार रखे।
रमन्ते तत्र देवता अर्थात कृष्णा विश्वविद्यालय की ओर से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की अशेष मैं निवेदन करूंगा आदरणीय doctor Priyanka Jaiswal ma'am, CEO of SRK university, आदरणीय doctor Ruchi Chaubey ma'am, vice chancellor of SRK university.
कार्यक्रम में सिद्धार्थ इंटरनेशनल स्कूल की CMD डॉक्टर रुचि कपूर ने महिलाओं और युवतियों को अपने लाइफ lessons के साथ मोटिवेट करने की कोशिश की। कार्यक्रम में SRK यूनिवर्सिटी की vice chancellor doctor Ruchi Chaubey, CEO doctor Priyanka Jaiswal भी मौजूद रही। Swarajexpress से बातचीत करते हुए एडीजी पुलिस प्रज्ञा ऋचा श्रीवास्तव ने बताया कि एक महिला IPS के तौर पर उनकी जर्नी कैसी रही और महिलाओं को क्यों पुलिस में आना चाहिए। swarajexpress से बातचीत करते हुए रेडियोलॉजिस्ट और कार्यक्रम की प्रमुख अतिथि डॉक्टर सुप्रिया माहेश्वरी ने महिलाओं को पुरुष की बराबरी करने के साथ कुछ हिदायतें भी दी। सिद्धार्थ इंटरनेशनल स्कूल की CMD doctor रुचि कपूर ने भी swarajexpress के दर्शकों के लिए महिला दिवस पर अपनी शुभकामनाएं दी और संदेश दिया।
रमन्ते तत्र देवता अर्थात कृष्णा विश्वविद्यालय की ओर से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की अशेष मैं निवेदन करूंगा आदरणीय doctor Priyanka Jaiswal ma'am, CEO of SRK।
मैं महिलाओं को, स्पेशली जो यंग हमारे यहाँ की फीमेल्स हैं, उनको ये संदेश ज़रूर देना चाहूँगी कि स्वतंत्रता और स्वच्छंदता ये बहुत अलग चीज़ होती है, इसको समझने की ज़रूरत है। स्वतंत्रता में मर्यादा और संस्कार ये दोनों साथ होते हैं और स्वच्छंदता में अब मर्यादा छूट जाती है। नारी शक्ति जो है उसमें बहुत ऊर्जा है, बहुत ऊर्जा है। जैसे हम अपनी देवी माँ को पूजते हैं, वो ऊर्जा को ही पूजा जाता है। तो जब ऊर्जा मर्यादा त्याग देती है या मर्यादा उससे छूट जाती है तो उसके बाद कितना विध्वंस होता है ये हम सब जानते हैं। नदी को हम माँ कहते हैं, धरा को हम माँ कहते हैं। जब धरती मर्यादा छोड़ती है तो भूकंप आता है।
मेरा सबसे बड़ा मानना ये है कि महिला दिवस सिर्फ एक ही दिन नहीं है जब हम औरतों की रिस्पेक्ट करें, उनको सेलिब्रेट करें। औरतों को हर दिन सेलिब्रेट और रिस्पेक्ट करना चाहिए। एक चीज़ और भी जो मैं बहुत मानती हूँ वो ये है कि औरतें अपनी इंडिविजुअलिटी पे फोकस करें। We are all human beings at the end of the day. तो ये डिवीजन, ये बाइफिकेशन अगर हम खुद क्रिएट करेंगे कि हम कुछ स्पेशल हैं या हम कुछ अलग कर रहे हैं, वो नहीं होना चाहिए। When we are professionals, we all are equals. Whether it is a man or it is a woman, if they are doing well, they should be regarded for that, not for being a woman or a man.
महिला दिवस एक ऐसा अवसर होता है जब महिलाओं को अपनी उपलब्धियां, अपनी उपस्थिति दिखाने का मौका मिलता है। हमारे साथ मौजूद हैं प्रज्ञा ऋचा श्रीवास्तव जी, 1991 बैच की आईपीएस हैं, वर्तमान में एडीजी हैं। मैम, आईपीएस सेवा में आप तब आई जब बहुत मुश्किल हुआ करता था और उस वक्त आपने आईपीएस ज्वाइन की। जनरली आईएएस या अन्य सेवाएं प्रेफर की जाती हैं, तो वुमेन्स डे पर महिलाओं के लिए आईपीएस में क्या संभावना है और आपका क्या अनुभव रहा है?
सबसे पहले तो हमारे जितने भी श्रोता देख रहे हैं सभी को महिला दिवस की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। और मैं सिर्फ बच्चियों या महिलाओं के लिए नहीं कह रही हूँ, मैं समाज के सभी महानुभावों को ये बधाई दे रही हूँ। महिला दिवस मेरे लिए नारीत्व का जश्न है और ये जश्न तभी संभव है जब जो महिला या बच्ची है उसको परिवार का संबल मिले और परिवार में जश्न मने। जहाँ तक आईपीएस का और महिला का सवाल है तो सिर्फ आईपीएस ही नहीं, मुझे 31 इयर्स हो गए एक्टिव नौकरी के, और मैं बता सकती हूँ कि एक दिन भी ऐसा नहीं हुआ जब मुझे ऐसा लगा हो कि मैंने गलती की हो इस नौकरी में आकर, क्योंकि ये वो ऐसी जगह है जहाँ बिल्कुल कटिंग एज पे जब जो बच्चियाँ या महिलाएं या जो हमारी पीड़िताएं हैं जो बिल्कुल जब दुखी हो जाती हैं या परिवार दुखी हो जाते हैं तो हमारे पास आते हैं। तो यहाँ पर जब हम कुछ कर पाते हैं तो बहुत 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 मेजर सेटिस्फैक्शन मिलता है। उदाहरण के तौर पे यदि कोई बच्ची अकेले जा रही हो और उसे ऐसा लगे कि उसका कोई पीछा कर रहा है और सामने दो पुरुष पुलिस वाले खड़े हों और कहीं थोड़ी और दूर एक महिला पुलिस वाली खड़ी हो, तो मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है कि वो बच्ची कहाँ जाएगी। तो इस तरीके की आवश्यकताएं हैं हमारी। और हमारे प्रदेश में तो आरक्षण भी है, 30% आरक्षण है महिलाओं बच्चियों के लिए, तो आगे बढ़ें, आएँ और ज्वाइन करें। मध्य प्रदेश पुलिस देश के बेहतरीन पुलिस व्यवस्थाओं में से एक है।
एक और सवाल आता है, ये तो एक पक्ष हुआ कि जो नौकरी में है, लेकिन एक वो पक्ष है जो पीड़ित है, जिसको पुलिस से बहुत सारी उम्मीदें हैं, लेकिन हम देखते हैं कि महिलाएं आमतौर पर पुलिस के पास जाने से बचती हैं, अत्याचार उत्पीड़न सहती रहती हैं। और ऐसी स्थिति में आप क्या कहना चाहिए, क्या वो तरीका है कि महिला को यदि लगता है कि उसके साथ कहीं इनजस्टिस हो रहा है तो वो किस प्लेटफॉर्म पर अपनी आवाज़ उठाए ताकि उसकी आइडेंटिटी भी छिपी रहे, क्योंकि सबसे बड़ा खतरा तो उसके साथ आइडेंटिटी का रहता है, कहीं ये डिस्क्लोज ना हो जाए, बदनामी ना हो जाए।
नहीं, आपने बहुत ही अहम सवाल किया है, बिल्कुल सही बात है।
जो जिस तरीके का, बड़ी ये दुर्भाग्य की बात भी है कि हम ऐसा समाज बना ही नहीं पाए जहां महिलाएं या हमारी बच्चियां महफूज हों, चाहे वो घर की चार दीवारी ही क्यों ना हो। तो ये बिल्कुल सच है कि महिलाएं जितना भी अत्याचार हो जाए, जब तक कि बिल्कुल सब्र का बांध टूट नहीं जाता या फिर वो फिजिकली या मानसिक रूप से टूट नहीं जाती, तब तक वो पुलिस की ओर रुख नहीं करती। हम लोगों ने ये तय किया है कि यदि महिलाएं या पीड़िताएं हमारे पास नहीं आ सकती, हम तो जा सकते हैं उनके पास। तो चाहे वो डायल 100 हो जो हमारा, या 1090 जो हमारा हेल्पलाइन नंबर्स है, जिस पर डायल करने से ही जो पुलिस तंत्र है पहुंच जाता है महिलाओं पीड़िताओं के पास, या फिर हमारा जो महिला डेस्क है, हमारे पास अभी 950 ऊर्जा महिला हेल्प डेस्क हैं, जो थाने पर होते हुए भी थाने से थोड़ा उसी प्रांगण में अलग हैं और उनको एक अलग स्वरूप दिया गया है, जहां पीड़िताएं खुलकर अपनी बात, वहां सिर्फ महिला अधिकारी कर्मचारी होते हैं और अपनी खुलकर अपनी बात कह सकें। जहां तक नाम नहीं बताने का सवाल उठता है, तो जो यदि कोई ऐसी घटना घटित हुई है जिसमें कि हमें प्राथमिकी दर्ज करनी पड़ रही हो तो नाम तो लिखना पड़ेगा, लेकिन ऐसी कई सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स हैं जिसमें कि आप मीडिया से हैं तो आपको पता होगा कि हम नाम नहीं बताते। मतलब मैं ये कहना चाह रही हूँ कि यदि महिलाएं या बच्चियां हमारे पास नहीं आ सकती तो हम आपके पास आ सकते हैं, हमें संपर्क करें। हमारे नंबर्स 1090 महिला हेल्पलाइन, 100 डायल 100, ये नंबर्स आपके लिए उपलब्ध हैं। कृपया डायल करें और हमें बुलाएं, हम आपके पास आएंगे।
जी, thank you madam. SRK university के विमेंस डे कार्यक्रम में एडीजी मैडम ने जो जानकारी दी वो काफ़ी अहम है और सभी महिलाएं किसी भी स्तर पर यदि उत्पीड़न का, प्रताड़ना का शिकार हैं, वो बेखौफ होकर पुलिस की सहायता ले सकती हैं और इसके लिए अनेक सरकार ने प्रबंध कर रखे हैं जिनकी जानकारी मैम ने दी। Thank you ma'am. Swaraj express से बात करें।